ये देखिए गाइस, आपके पास अगर सब्जी नहीं है घर में, आप परेशान हैं कि हम क्या बनाएं क्या बनाएं, तो आज सबसे अच्छी सब्जी बना करके आप तैयार करेंगे। सिर्फ सिर्फ आपके पास कच्चे चावल होने चाहिए। तो ये देख सकते हैं यम्मी टेस्टी से बनाइए सब्जी। तो ये देखिए,
हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki Rasoi में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
के लिए अच्छे से भिगो दीजिए, आप ओवरनाइट के लिए भी भिगो सकते हैं, अच्छी बात है। अगर देखिए इस तरह से कट करके देखेंगे तो अच्छे से कट जाने चाहिए। तो देखिए इसमें पानी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा ही पानी था, पानी ऊपर से ऐड नहीं किया। और देखिए पीस कर तैयार किया है, मगर ये थोड़ा सा थिक था तो इसमें क्या करेंगे हम, और ये बारीक पिसा भी नहीं था तो इसको हमें बिल्कुल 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 बारीक पीसना है राइस का। ये देखिए, तो सिर्फ और सिर्फ दो स्पून के करीब हमने डाल दिया है पानी और इसको हम फिर से पीस लेंगे। तो देखिए बिल्कुल स्मूथ पीस चुका है चावल हमारा कच्चा। तो देखिए ये चीज़ बहुत अच्छी रेसिपी है। तो इसको देखिए इसमें हम निकाल लेंगे एक बाउल में। ये देखिए, ये देख सकते हैं गाइस, पहले नहीं पिसा था बारीक तो उतना थिक नहीं था, और अब जैसे जैसे ये बारीक पिसा है वैसे वैसे ये थिक हो गया है। तो क्या करेंगे, इस बाउल में बहुत सारा लगा हुआ है राइस, तो इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी, दो स्पून के करीब पानी और डाल देंगे, क्योंकि हमें पानी की जरूरत भी थी। तो चला देंगे तो मिक्सी के जार में जो लगा हुआ था वो सारा का सारा इसमें छूट कर आ जाएगा और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, मैट करेंगे। ये देख सकते हैं, ये देखिए। और गाइस संयोगवश आज हमारे यहाँ रिफाइंड ऑयल भी ख़त्म हो गया था, तो बहुत दिक्कत थी, तो इसलिए हम आज मस्टर्ड ऑयल में बनाएंगे ये रेसिपी। तो देख सकते हैं। और तो और गाइस एक और गड़बड़ हो गई कि हमारे जो बल्ब था हमारे किचन का वो भी फ्यूज़ हो गया, मतलब ख़राब हो गया था, फ्यूज़ नहीं कहेंगे, ख़राब हो गया था। देख सकते हैं कैसे लप लप कर रहा है इस वजह से। तो बस ऑयल है, ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे ये, लेकिन इसमें मस्टर्ड ऑयल की महक ना आए इसलिए इसको क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा हॉट गर्म करेंगे। तो जैसे हमेशा हॉट गर्म करते हैं बस वैसे गर्म कर लेंगे और उसके बाद में डाल देंगे नमक। देख सकते हैं इस तरह से नमक डाल देंगे। ये देखिए अब नमक को हिला देंगे थोड़ा सा, तो इससे क्या होगा, हमारा ऑयल जो है वो थोड़ा सा जो ब्लैक ब्लैक होता है वो भी एकदम साफ हो जाएगा ऑयल नमक की वजह से। और दूसरी बात, इसमें महक नहीं आएगी मस्टर्ड ऑयल की। तो बहुत ज़्यादा हॉट गर्म है। अब इससे क्या करेंगे, एक लेंगे ग्रेटर, ग्रेटर से हम क्या करेंगे, इस तरह से डाल देंगे। देखिए ये देखिए इस तरह से क्या है, छोटी छोटी सी बूंदियाँ बन जाएंगी हमारी, ये देख सकते हैं। तो आसानी से अगर आप बड़े बड़ा ग्रेटर भी यूज़ करना चाहती हैं वो भी यूज़ कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इनको हम सेक लेंगे, तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इनको सेकने में। इसी तरह से हम सेकेंगे। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए गाइस बहुत अमेजिंग सच में रेसिपी है, आप एक बार बना कर खाइएगा, पनीर तक भूल जाएंगे खाने के लिए, इतना अच्छा इतना टेस्टी रेसिपी लगती है ये। देखिए इस तरह से हम निकाल कर रख लेंगे। देखिए वाइट ही रहेंगी और जो छोटी छोटी सी रह जाती हैं उस तरह से छाय छानने वाली छन्नी भी ले सकते हैं आप, इस तरह से छान कर इसे निकाल सकते हैं। ये देखिए तो कुछ नहीं करना है, आसानी से बूंदियों को इसी तरह से निकाल लेना है। तो चलिए अब इस तरह का अगर आपके पास झारा है जो घर में अमूमन होता है सबके पास, तो जो चीज़ें आप घर में होती हैं सबके पास बस वही हम यूज़ करेंगे। तो इस तरह से भी आप ले सकते हैं। देखिए राइस की है ये, तो ये आपस में ऑयल में जाते ही ये थोड़ा सा जुड़ जाती हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे जैसे ये पकती जाएंगी ना वैसे ये बाद में आप इनको आराम से क्रश करके छुटा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इन्हें हम फ्राई करेंगे अच्छे से। ये देख सकते हैं इनको हम इस तरह से स्ट्रेनर में रखते जाएंगे, जैसे क्या एक्स्ट्रा जो ऑयल होगा वो निकल जाएगा इससे। तो सारी की सारी बूंदी बना करके तैयार कर लेते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं आकर के। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम सारी बूंदियाँ तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस सारी बूंदी तो तैयार कर ली है, लेकिन इससे हम दो रेसिपी बनाएंगे। तो देख सकते हैं कितनी सारी बूंदियाँ बनी है। तो हम इस तरह से तोड़ लेंगे और इसको हम हाफ हाफ कर लेंगे। हाफ से हम बनाएंगे सब्जी। तो ये देखिए हमने प्याज ले लिया है, इसी में भून लेंगे। दो प्याज हमने छोटे छोटे क्यूब में काट लिए थे, लहसुन ले लिया है, टमाटर ले लिया है, इसको पका ली पका लेंगे। तो मसाले इसलिए नहीं बताया आपको, अपने हिसाब से आप डाल लीजिएगा। देखिए ये सिनेमन टुकड़ा यानी एक इंच दालचीनी का टुकड़ा तोड़कर डाल दिया है, और ये डाल दी है चार हरी इलायची और चार से पाँच डाल दी है हमने काली मिर्च और दो तेज पत्ता। इनको भी भून लेंगे अच्छे से और इनको सबको अच्छी से गोल्डन फ्राई करेंगे। देख सकते हैं अब इसमें दो मिर्चें डाल देंगे, मिर्च भी भून जाएगी। अगर साथ में ही मिर्च डाल देते तो मिर्च हमारी जल जाती, जब तक प्याज भुनता टमाटर भुनता, इसलिए तो इन्हें सब इन सब चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और गैस को देखिए बंद कर दिया है, फ्राई हो चुके हैं हमारे सारे चीज़ें, तो इनको हम निकाल कर रख लेंगे। ये देखिए, और आप चाहें टमाटर का छिलका हटा सकती हैं, नहीं चाहती हैं तो आप ऐसे ही ग्राइंड कर सकती हैं। तो चलिए ग्राइंड कर लिया है, सेम पैन ले लेंगे। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा था उस टाइम, तो ऑयल को थोड़ा सा निकाल देंगे, ठीक है। और अब इसी में हम डाल देंगे ज़ीरा एक स्पून, बढ़िया सा। ये देखिए एक स्पून जीरा डाल देंगे, इसे भून लेंगे अच्छे से। ये देखिए अब जो मसाला पीस के रखा था वो भी डाल देंगे। देखिए अभी यहाँ यहीं तक रुकिएगा नहीं, आगे भी देखिएगा। तो ये देखिए दो स्पून ले लिया है दही, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर, एक स्पून हल्दी पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए गांठ फ्री अच्छे से फेंटना है, यानी अच्छे से मिक्स करना है, गांठ नहीं रहनी चाहिए दही की, वरना आपका दही फट जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से और एक बात गाइस, दही जो हमारा था वो घर का ही पिटा हुआ दही था, सॉरी जमा हुआ दही था। देखिए मसाले में से ऑयल दिखने लगा है, तो अब हम डाल देंगे अपना जो ये पेस्ट बना करके रखा था, इसे भी डाल देंगे और जल्दी जल्दी चलाने लगेंगे क्योंकि इसमें दही है। अगर आप जल्दी जल्दी नहीं चलाएंगे तो दही फट सकता है इस वजह से। तो ये देखिए इस तरह से। अब देखिए वो मसाला था वो भुनने लगा था, तो थोड़ा सा पानी ले लेंगे क्योंकि बाउल में बहुत सारा मसाला लगा रह गया था। तो एक स्पून के करीब पानी कर करके डाल देंगे अपनी कढ़ाई में इस तरह से, जिससे कि मसाला हमारा कुछ भी वेस्ट ना जाए। तो अब इसकी करेंगे भुनाई, जब तक देखिए चलाते रहना है जब तक अच्छे से इसमें बॉयल ना आ जाए। तो देखिए बॉयल आ गया है, तो आप इसको रोक भी सकते हैं। तो ये देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुनने लगा है और इसमें देखिए ऑयल अच्छे से दिखने लगा, थोड़ा बहुत नहीं अच्छे से दिखने लगा है। तो उसमें हम डाल देंगे दो बाउल पानी, ये देख सकते हैं इस तरह से। और देखिए ये रेसिपी आपने यूट्यूब पर तो नहीं देखी होगी क्योंकि हमने सर्च किया है, सर्च करने के बाद पता चला कि यूट्यूब पर ये रेसिपी नहीं है, इसीलिए हमने आपको ये रेसिपी दिखाई। तो हमने दो बाउल डाल दिया है पानी। अब इसमें बॉयल आने देंगे। ये देख सकते हैं नम, अब नमक ऐड करेंगे। देखिए पहले हमने नमक नहीं ऐड किया था दही की वजह से, और अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और मिक्स कर देंगे, बढ़िया से बॉयल आने देंगे। देखिए बढ़िया से बॉयल आ चुका है, ये देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, गैस को करेंगे ऑफ और हम सर्व करके दिखाते हैं। देखिए अभी हम बना रहे हैं, ये जो वीडियो है वो दो बजे, दोपहर के दो बज रहे हैं, तो इस समय कोई खाना वाना खाता नहीं है, इस वजह से हम आपको थोड़ा सा बनाकर दिखा देंगे। फिर हम शाम में ये रेसिपी, मतलब शाम में जब हम बनाएंगे ना तो ग्रेवी को गर्म कर लेंगे, ऊपर से बूंदे डाल देंगे जो बना के रखी है। तो देखिए अभी हम आपको थोड़ी सी बनाकर दिखा रहे हैं, इस तरह से हमने रखा और डाल दिया बूंदे। तो देखिए कितने अच्छे से फूल कर आ गई हैं। तो अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। बहुत मेहनत लगती है इस तरह की ट्राई कर।